कोई 10-15 साल का बच्चा क्या ही उखाड़ लेगा? अगर वो पढ़ेगा लिखेगा नहीं तो कोई नौकरी नहीं देगा और ऐसे में वो क्या ही कमाएगा और क्या ही खाएगा। ऐसी सोच रखने वाले लोगों के लिए और माँ बाप के लिए भी ये वीडियो एक तमाचा है, क्योंकि ऐसे कई लोग हैं जो अपने स्कूल कॉलेज में तो कुछ उखाड़ नहीं पाए, पर आज कई ऐसे यूथ के लिए वो खुद एक motivation है और आज हर कोई उनके जैसा स्टार बनना चाहता है। Cricket के हर मैच में अपनी छाप छोड़ने वाले इस बंदे की कहानी भी कुछ ऐसी ही है, जो कभी हालात के चलते पांच रुपए की मैगी से अपना गुजारा करता था, वो बंदा आज पांच करोड़ की घड़ी पहनता है। गुजरात के एक छोटे से गांव में रहने वाला बंदा जो कभी पांच रुपए वाली मिंट तक अफोर्ड नहीं कर सकता था, वो India के सबसे महंगे एरिया में जहां शाहरुख, सलमान, आमिर जैसे बड़े सेलिब्रिटीज रहते हैं, वहां एट बी एच के अपार्टमेंट में रहता है। इसकी वैल्यू सौ करोड़ से भी ज्यादा है। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं India के most famous cricketer Hardik Pandya की। इस बंदे के आज के नवाबी शौक के बारे में मैं आज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले बता देता हूं उसकी कहानी, जिसे सुनकर आप वाकई में अंदर से हिल जाएंगे। किस्मत रहम तभी करती है जब बंदे में किस्मत को चैलेंज करने का जज्बा हो, और ऐसे लोगों के सामने किस्मत भी अपना सर झुका देती है। Hardik pandya ये बंदा एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता है, जो पहले से ही पढ़ाई लिखाई में कुछ खास नहीं करता था। कॉलेज की बात तो छोड़ दीजिए, और दोस्तों स्कूल में भी इतना फ्रस्ट्रेटेड था कि नाइन्थ स्टैंडर्ड में थर्ड अटेम्प्ट में पास होने के बाद उसने पढ़ाई को ही छोड़ दिया। इस बंदे को बचपन से Cricket में बहुत इंटरेस्ट था, इसीलिए ये दूसरे गांव में Cricket खेलने के लिए जाया करता था। वहां पर अगर इनकी टीम जीती थी तो उनको तीन सौ से चार सौ रुपए मिलते थे। एक गांव से दूसरे गांव का सफर भी वो किसी से मदद मांग कर पूरा करता था ताकि लंच के लिए पैसे बच जाएं, और उसके बावजूद भी इस बंदे को पांच रुपए की मैगी पे अपना पूरा दिन निकालना पड़ता था, क्योंकि प्रॉपर डाइट मेंटेन करना तो मुश्किल था और बाकी खाना खाने से नींद आती थी। और ऐसी सिचुएशन में ये बंदा पूरा पूरा दिन Cricket खेलता था। एक इंटरव्यू में ये बंदा बताता है कि कभी-कभी उसे बहुत बुरा लगता था यार कि ये सब क्या हो रहा है, इतनी बचत करने के बावजूद भी हमें किराए के घर में रहना पड़ता है। पहले तो इनके पापा फाइनेंस कंपनी में काम करते थे, पर हार्ट अटैक के बाद उनको वो भी छोड़ना पड़ा। पर फाइनेंशियल सिचुएशन खराब थी, पर ऐसी सिचुएशन में भी उसने अपना गोल चेंज नहीं किया, क्योंकि उसने ठान लिया था कि वो अब क्रिकेटर तो बनकर ही रहेगा, चाहे जो हो जाए। और इतनी शिद्दत से अगर किसी चीज को चाहो तो भगवान भी मिला ही देता है यार, और क्या। जी हाँ, यहां बंदे को चांस तो मिलना ही था। अब Hardik का सिलेक्शन अंडर सिक्सटीन कैंप में हो गया और इसी बीच इंग्लैंड की टीम India में आके खेलने वाली थी और सारे बच्चों को अपना नाम बॉल बॉय के लिए देना था। पर यहां पर इस बंदे का एटीट्यूड देखना, इसने कहा कि मुझे बॉल बॉय नहीं बनना है, मैं यहां क्रिकेटर बनने आया हूं, बॉल बॉय नहीं। ये हट जिसकी वजह से कोच ने लगभग इसे अपनी टीम से बाहर निकाल दिया था। ये हरकत बहुतों को एरोगेंट लगेगी, पर जिसके अंदर वो पागलपन होता है ना, वो ऐसे ही होते हैं। और शायद इसी जुनून ने, इसी पागलपन ने इस बंदे को इस लेवल पर पहुंचा दिया।
sachintendulkar के साथ इनका पहला किस्सा बहुत फेमस है, जब पहले ipl मैच में Hardik ने जबरदस्त इनिंग खेली और मुंबई इंडियंस जीत गई, तब sachintendulkar ने Hardik Pandya के साथ एक सरप्राइज विजिट किया था और ये बंदा 20 मिनट तक उस पल पर विश्वास नहीं कर पा रहा था। जी हां, मैंने सही सुना था कि माँ-बाप के पैसों पर ऐश करने में वो मजा है, मजा तो तब आएगा जब पैसा अपना हो, कामयाबी अपनी और मजा अपने माँ-बाप करें। और ऐसा ही एक किस्सा 2019 में हुआ, जब Hardik Pandya की ऑलराउंड परफॉर्मेंस की वजह से मुंबई इंडियंस ने ipl का टाइटल जीता था और उसकी पार्टी में प्लेयर और उनके घर वालों को इनवाइट किया गया था। उस पार्टी में Hardik के डैडी थे जो महानायक अमिताभ बच्चन के बहुत बड़े फैन थे। उस पार्टी में खुद अमिताभ बच्चन ने Hardik के पिता से कहा था कि आप धन्य हैं जो आपको ऐसा बेटा मिला हुआ है, आपके घर में पैदा हुआ। मैं आपका फैन हूं यार। किसी भी माँ-बाप के लिए इससे गर्व की बात और क्या हो सकती है कि जिंदगी भर आप जिसके फैन हो वो खुद आपको आके बोले कि मैं आपके बेटे का फैन हूं। शायद असली कामयाबी इसे ही कहते हैं। दोस्तों, इस बंदे की लाइफस्टाइल आज कोई नवाबों से कम नहीं है। ये मुंबई के बांद्रा में एट बी एच के फ्लैट में रहता है और ये हमेशा अपनी महंगी चीजों को लेकर न्यूज में बना रहता है, जैसे कि 3.5 करोड़ की लैम्बोर्गिनी, 5 करोड़ की घड़ी, 2 लाख का कुर्ता पैजामा, एक डेढ़ लाख के जूते, न जाने और क्या क्या क्या। जब किसी ने Hardik Pandya से पूछा कि आप शो ऑफ करने के लिए इतनी महंगी चीजें क्यों पहनते हैं, तब ये बंदा मुस्कुरा के बोलता है कि जब पूरा दिन मैगी पे गुजारता था तब भी मैं ऐसा ही था। मुझे जब कोई चीज पसंद आती थी तब मैं उसकी कीमत जमा करने की कोशिश करता था और उसके लिए अपने सपनों के पीछे भागता था, और आज भी वही करता हूं। दोस्तों, ये था Hardik Pandya का जीरो से लेकर हीरो तक का सफर, जिसमें 5 रुपए की मैगी भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितने की 5 करोड़ की घड़ी। अगर आपको Hardik Pandya की कहानी पसंद आई हो तो शेयर कीजिएगा, हमें फॉलो कीजिए। जय हिंद, जय भारत।